आपको भी चाहिए जैपनीज़ स्किन, चाइनीज़ गर्ल्स की स्किन जो रहती है वैसी स्किन चाहिए। अगर आपको वैसी स्किन चाहिए ना तो आज का जो ये रेमेडी है ना, ये जो वाटर है, ये मैजिकल वाटर अगर आप यूज़ कर लेंगे तो आपको वैसी स्किन मिलने वाली है और ये आपके हेयर और स्किन दोनों के लिए होती है। और इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको जो इंग्रेडिएंट चाहिए ना वो आपके घर में ही मौजूद है, लेकिन आप उसको यूज़ नहीं करते हो। क्यों? क्योंकि आपको उसके फ़ायदे ही नहीं पता। लेकिन आज मैं आपको अगर उसके फ़ायदे बता दूँ ना, उस रेमेडी के जो आप डेली बेसिस पे यूज़ करते हो जो इंग्रेडिएंट, उसके अगर आप फ़ायदे जान लेंगे तो उस चीज़ को कभी भी नहीं फेंकेंगे। फेंकने से पहले यही सोचेंगे कि इसको फेंकने से अच्छा है कि यूज़ ही कर लिया जाए, डेली आप स्टोर करके रखेंगे उसको। वेल हाय गाइस, मैं हूँ कोमल और आपका स्वागत है मेरे चैनल KomalsBeauty में, जहाँ आपको होम रेमेडी, Diy और Makeup tutorial देखने को मिलते रहते हैं। तो गाइज़ आज का जो मैजिकल वाटर है मैं आपको बता देती हूँ कि वो कैसे बनेगा और आपके घर के इंग्रेडिएंट से बिल्कुल ज़ीरो बैलेंस से बनेगा और स्किन आपकी इतनी ब्राइटन हो जाएगी कि आप देखते रह जाएंगे। Let's begin. तो उसके लिए सबसे पहले चाहिए हमको राइस। जी हाँ गाइस, ये वही राइस है जो आपके घर में मौजूद होते हैं, हर वक्त अवेलेबल रहते हैं, जो आप डेली खाते भी हो। I think कुछ लोग तो डेली ही खाते हैं, मैं सिर्फ हफ्ते में एक बार बनाती हूँ। तो ये जो चावल है ये बस हर घर में मौजूद होता है। और अब मैं इसके फ़ायदे आपको बता दूँ तो ये जो चावल है ना, ये आपकी स्किन में जो कोलेजन होता है उसको बढ़ाती है एंड ये आपकी झुर्रियों को भी कम करती है। ये आपकी स्किन में नेचुरल सनस्क्रीन का भी काम करता है ये चावल। जी हाँ गाइस, बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये आपके ओपन पोर्स को भी बंद कर देता है। तो आपको करना क्या है, इसको पहले वॉश कर लेंगे, है ना। इसको वॉश कर लेंगे, अच्छे से वॉश करेंगे क्योंकि इसमें जितनी भी गंदगी होती है ना चावल में, वो सारी आपको वॉश कर देनी है, ठीक है। वॉश करने के बाद आपको इसमें पानी डाल के रखना है। अपने चावल के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कितने दिन का आपको स्टोर करके रखना है। ये सिर्फ एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने इसमें एक गिलास छोटा वाला जो एक कप होता है वो मैंने पानी डाल दिया है इसके अंदर। अब मैं इसको पूरी रात सोख होने रख दूँगी, पूरी रात या फिर दो घंटे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो घंटे हो चुके हैं। दो घंटे बाद आप देख सकते हो चावल बहुत अच्छे से भीग चुका है, मतलब अच्छे से पक पानी में हो गया है, पक गया है। तो आप देख सकते हो कुछ ये टूट भी रहा है, मतलब ये इसका सबूत है कि ये अच्छे से पानी में भीग चुका है, ठीक है। अब इस पानी को आपको क्या करना है, अच्छे से पहले इसको ना जो चावल है उसको अच्छे से इसमें और वॉश करेंगे। वॉश मतलब वॉश तो हमने पहले कर लिया था, लेकिन इसमें जितना भी जो जो भी इसका जो माड़ वगैरह रहता है, जो भी स्टार्च होता है, वो सब इसमें निकाल लेंगे। इस तरीके से वॉश करेंगे टाइटली। एंड अब मैं इसका जो पानी है वो अच्छे से किसी अलग स्टोर कर लूँगी एक बोल में, या फिर आप स्प्रे वाली बॉटल में भी इसको डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अभी ये बोल में डाल लिया है, बाद में मैं स्प्रे वाली बॉटल में डाल लूँगी। तो ये जो पानी है ना, ये इतना फ़ायदा करता है कि सिर्फ यही एक पानी अगर आप डेली यूज़ करते हो, डेली बेसिस पे यूज़ करते हो ना, तो आपकी skin lightening, brightening, tightening and आपकी जो ओपन पोर्स हैं उसको क्लोज़ करेगी, झुर्रियों को कम करेगी, आपकी नेचुरल सनस्क्रीन का भी काम करती है एंड जो आपकी एंटी गुणों के कारण इसमें जो एंटी एजिंग में जो लाभ आपको लाभ मिलता है वो तो अलग ही मिलता है। आपकी स्किन को हाइड्रेट करके रखती है, विटामिन मिनरल बहुत अच्छे से होते हैं इसके अंदर। इस पानी में अमीनो एसिड भी होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट फेरुलिक एसिड के साथ ओलेटोइन से भरा हुआ होता है जो आपकी स्किन को हाइड्रेटिंग करके रखता है और ये आपकी स्किन में इम्प्योरिटी को दूर करता है। अगर आपके मुहासे भी हैं तो ये उसको भी धीरे धीरे कम करने लगेगा। एंड अगर आपकी स्किन में लालामी जो आ जाती है, आपका फेस जो पिगमेंटेशन ज़्यादा हो जाती है तो उसको भी दूर करता है। आपकी फेस पे अगर कोई काले धब्बे भी हैं तो उसको भी धीरे धीरे दूर करेगा। अब मैं आपको एक बार इसको यूज़ करके दिखा देती हूँ। तो आपको बस ये लेना है, आप इसको टोनर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं एंड आप इसको डेली भी ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको स्प्रे की बोतल में यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप नॉर्मल कॉटन डिप कीजिएगा बोल में और उससे भी यूज़ कर सकते हैं। आपको अब ये ना पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है, हल्का सा मसाज दीजिएगा फेस के ऊपर, लेकिन आपको इसको पंद्रह मिनट तक अपने फेस को गीला ही रखना है। अगर बाई चांस आपका फेस सूख भी जाता है बीच में तो वापस से इसको अप्लाई कर लीजिए, लेकिन दस या पंद्रह मिनट तक उसको अपने फेस के ऊपर गीला ऐसे ही रहने दीजिए पानी के साथ, ठीक है। फिर आप धीरे धीरे देखेंगे कि आपकी स्किन कितनी ग्लो बनेगी, इतनी लाइटनिंग, ब्राइटनिंग, टाइटनिंग, जो आप ये देखते हो ना जैपनीज़ वाली स्किन जो देखते हो इतनी ग्लोई, वो आपकी स्किन भी बनेगी। जी हाँ गाइज़, आप अगर इसको डेली यूज़ करते हो ना और आप इसको सिर्फ एक हफ्ते तक ही स्टोर करके रख सकते हो और आप इसको डेली यूज़ कर सकते हो, सुबह शाम दोनों टाइम यूज़ कीजिएगा और अपनी स्किन में खुद ही अंतर आप देखेंगे, सिर्फ एक हफ्ते के अंदर ही आप देखेंगे। तो बस इसको डेली यूज़ कीजिए, जो मैंने आपको बताया उस तरीके से यूज़ कीजिए और अपनी स्किन को भी ग्लोई बनाइए, हाइड्रेटिंग बनाइए। तो अब मैं आप लोगों से पूछती हूँ, क्या आप अब भी अपने भीगे हुए चावल का जो पानी है वो फेंकना पसंद करेंगे? लेकिन अगर आप बोल रहे हैं कि हाँ अब भी आप फेंकेंगे तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। लेकिन अगर आप फेंकना नहीं चाहते हैं तो उसको डेली यूज़ कीजिए और इसके इतने अच्छे फ़ायदे आप लीजिए अपनी स्किन के अंदर। और मैं आपको प्रॉमिस करती हूँ कि आपको सिर्फ दो हफ्ते के अंदर इतने अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कि आप मुझे वापस इस वीडियो के नीचे thanks बोलने ज़रूर आएंगे। तो ये रेमेडी यूज़ करने के बाद मुझे अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मेरे कमेंट बॉक्स में, मैं आपका वेट करूँगी आपके फीडबैक का। तो I hope आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल पे कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। वीडियो को कर दीजिएगा शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे एंड FECBOOK पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको मैं नीचे मेंशन कर दूंगी, तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे मैं बहुत अच्छे रील्स बनाती हूँ, I hope आप लोगों को अच्छे लगेंगे, तो please don't forget to follow Instagram. तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और गाइस प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा।